YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
नमस्कार, पायस आयुर्वेदा के खास पेशकश में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ कीर्ति कंसल और स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर इंदरजीत कौर। बहुत बहुत स्वागत है मैम आपका। तो अपने इस कार्यक्रम में हम हमेशा बात करते हैं, आपके स्वास्थ्य से जुड़ी बात करते हैं कि आप किस तरह से स्वस्थ रहें, और हर अंक में हम आपके लिए कुछ ऐसी जानकारी लेकर आते हैं जिसको अपना करके आप अपनी ज़िंदगी को खुशहाल बना सकते हैं। और आज आपको बता दें कि ये अंक भी बेहद ही विशेष रहने वाला है, आपके लिए फायदेमंद साबित होने वाला है। जी मैम, आज हमारे दर्शकों को ये बताइए कि आखिरकार पायस क्या है?
पायस नाम मैंने अपने अ, उसका इसलिए रखा अपनी साइट का नाम क्योंकि पायस मीन्स पवित्र एंड आयुर्वेद अपने आप में बहुत ज़्यादा पवित्र है।
जी।
मीन्स आपके लिए हेल्दी, आपको कैसे रह, रहना है, कैसे आप हेल्दी रह सकते हो, उन सारे नियमों का अगर हम लोग पालन करते हैं तो ये एक हमारे लिए बहुत बड़ी उपलब्धि रहती है, है ना, कि अगर कोई भी इंसान हमेशा हेल्दी रहना चाहता है तो इससे मुझे लगा कि इससे ऊपर कोई भी अच्छा नाम मीन्स सूटेबल आयुर्वेद के लिए कुछ भी नहीं हो सकता।
जी। जी।
And I put the Pious Ayurveda मेरी साइट का नाम, और पायस से ही मैंने अब सबसे पहले अपना एक प्रोडक्ट बनाया था पायस एलिमेंट्स।
जी।
पायस एलिमेंट्स इसलिए बनाया था ताकि मतलब मैं हर इंसान को हेल्प कर सकूं कि वो कैसे हेल्दी रह सकते हैं।
जी।
तो इसलिए पहले पायस एलिमेंट्स मैंने बनाए थे and I was awarded for the innovation of that product कि वो कि हम लोग कैसे हमेशा के लिए हेल्दी रह सकते हैं, जो जिनको कोई प्रॉब्लम नहीं है या छोटी मोटी प्रॉब्लम भी होती है।
Okay.
तो पायस एलिमेंट्स के बाद मैंने पायस आयुर्वेदा अपनी साइट का नाम रखा है।
जी।
तो आज मैं अपने ये जो पायस एलिमेंट्स मैंने क्यों बनाए हैं, सबसे पहले तो है ना,
जी।
जब मैं ट्रीट करती थी ना पेशेंट्स को तो मुझे कई बार ऐसे रिजल्ट मुझे लगता था कि यहाँ पे कुछ लैकिंग है किसी चीज़ की, है ना, कि इस इंसान को इतनी देर में ठीक हो जाना चाहिए, तो ये क्यों नहीं हो रहा।
जी।
तो मुझ मैंने कुछ स्टडीज़ करी कि क्या रीजंस हैं कि एक इंसान मेडिसिन लेते हुए भी नहीं ठीक होता, या मैं बहुत बार आपने देखा होगा कि पेशेंट जो है वो मिसगाइडेड होते रहते हैं।
जी।
बहुत बार पेशेंट हमें आके ये बोलते हैं कि ये डायग्नोज डॉक्टर ने मुझे कर दिया, ये मेरा ट्रीटमेंट चलता रहा है, बाद में डिसाइड हुआ कि ये तो प्रॉब्लम ही नहीं है। तो मतलब ऐसे जैसे पेशेंट्स आते रहते हैं, या कई बार पेशेंट ऐसे आते हैं जैसे कोई बहुत दस दस साल से बेड रिडन है एंड आपको लगता है कि इसमें ऐसा क्या है, है ना, क्यों इतनी इतनी देर लोग परेशान होते हैं।
जी।
तो मैंने ये स्टडी करी, हमारे आयुर्वेद में ये बोलते हैं कि आपको जब ट्रीटमेंट करना है किसी का तो आपको हर चीज़ को देख के करना चाहिए कि क्या रीज़न है और क्या नहीं है।
हम्म।
जैसे पहले भी मैंने बताया था कि पल्स में भी हम आपकी मेंटल स्टेटस हम लोग सबसे पहले देखते हैं, तो मेंटल स्टेटस पे आपके एनवायरनमेंट जहाँ पे आप रहते हो तो उसका बहुत बड़ा योगदान रहता है।
हम्म। हम्म।
तो वो मैंने जब नोटिस किया कि आपकी जब will power भी थोड़ी वीक होती है तब भी आप बहुत जल्दी ना रिकवर नहीं कर पाते किसी चीज़ को, तो आप उसमें आपका मॉरल डाउन जाता रहता है, तो मेडिसिन्स वगैरह उतना इफेक्ट नहीं दे पाती जितना आपको देना चाहिए।
हम्म। जी। हम्म। तो बेसिकली आज हम बात करेंगे आपके पायस एलिमेंट की।
तो
मैम, आपने पायस नाम से प्रभावित होकर अपना ये सबसे पहले प्रोडक्ट निकाला पायस एलिमेंट।
पायस एलिमेंट्स।
तो क्या मैं पूछ सकती हूँ कि इस एलिमेंट्स में क्या-क्या इंग्रेडिएंट्स यूज किए गए हैं?
हाँ, पहले मैं उसके लिए ये बताऊंगी कि मुझे मुझे ये आइडिया कैसे आया है ना, अ, क्योंकि ये हमारा चरक संहिता जो है that is the basic of Ayurveda है ना।
जी जी जी। ji.
तो मैंने देखा आज की डेट में हम पिछले काफ़ी सालों से देखोगे आप कि कभी स्वाइन फ्लू हो रहा है, कभी है ना कोई फ्लू आ रहा है, कभी डेंगू हो रहा है, कभी कुछ भी हो रहा है।
जी। जी।
तो आज की डेट में हमारी जो प्रॉब्लम्स हैं वो सारी बढ़ती जा रही हैं।
हम्म।
तो हमारे आयुर्वेद में जनपदोध्वंस का रेफरेंस दिया। जनपदोध्वंस उस चीज़ को कहते हैं जो भी कोई एपिडेमिक अगर कोई किसी तरह से फैल रही है।
जी।
तो आज की डेट में अगर ये देखेंगे तो स्वाइन फ्लू या कोई भी जो ऐसे फ्लू, बर्ड फ्लू है, है ना, ये एकदम से जब आते हैं तो बहुत सारे लोगों को साथ लेके चलते हैं।
हम्म हम्म। हम्म।
तो it means कि इतनी जल्दी ये एपिडेमिक हो जाते हैं कि हम लोग इसको कंट्रोल नहीं कर पाते, ठीक है।
जी।
और दूसरा ये है कि हर साल नई नई डिजीज़ हमारे उसमें, मैं बोलूँगी डिक्शनरी में ऐड हो रही है हमारी, है ना, डिजीजेज की डिक्शनरी में।
हम्म। जी जी जी।
एंड हमारी क्योंकि इम्यूनिटी कम हो रही है और इन बैक्टीरिया और वायरसेस की इनकी इम्यूनिटी ज़्यादा हो रही है because we are giving them the you know cordial environment कि हम लोग इतना गंद फैला रहे हैं, एनवायरनमेंट ख़राब है, सारी चीज़ें हैं, तो इसलिए वो लोग, मतलब वो लोग ही बोलूँगी कि वो हमारे से ज़्यादा स्ट्रांग हो रहे हैं।
जी। जी।
यहाँ पे मैंने एक रेफरेंस देना चाहूँगी, एक पिक्चर आई थी अभी टाइगर की, फ्लाइंग जट, है ना।
जी।
फ्लाइंग जट में बहुत अच्छा उनका प्लॉट था, बट वो थोड़ी सी मुझे लगता है फोटोग्राफी या कुछ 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 उसमें लैकिंग रही जो कि पिक्चर नहीं चल पाई, बट उसमें लेसन बहुत अच्छा दिया, दिया था।
जी। जी।
उसमें जो उन्होंने डेविल बनाया था ना, तो डेविल यही बनाया था कि जो आप इतना गंद फैला रहे हो ना, तो जितना आप गंद फैलाओगे तो हमारी जो नेगेटिविटी है वो उतनी ज़्यादा बढ़ती जाती है।
हम्म। जी।
So that was the plot and that was the message very clear कि आप जितना गंद डालते हो तो उसमें यही दिखाया था कि जितनी गंद डाला हुआ उतनी उसको ना, उन्होंने दिखाया था कि उतनी उसको फूड ज़्यादा मिलता है और वो उतना स्ट्रांग होता जाता है।
जी।
तो that was a I think a great idea, but somehow the picture didn't work, so we won't comment upon that.
जी।
तो वहाँ से मुझे लगा कि एवरीवन is trying, है ना, हर बंदा अपनी तरफ से कोशिश कर रहा है लोगों को अवेयर करने की कि इतनी ज़्यादा पॉल्यूशन नहीं फैलाएं, है ना।
जी।
तो वहाँ से अब जैसे चरक से मैंने लिया कि जनपदोध्वंस कि उस क्या रीजंस हैं, वो रीजंस मैंने पढ़े, तो हर चीज़ की रेमेडी दी हुई है हमें, है ना।
जी।
तो उसकी फिर मैंने रेमेडी देखी कि उसकी रेमेडी क्या है। उन्होंने वहाँ पे उस टाइम पे बहुत सारी मेडिसिन्स की फ्यूमिगेशन उस टाइम पे भी होती थी।
हम्म।
जैसे उस टाइम सर्जरी अगर करते थे तो वो मेडिसिन से फ्यूमिगेट करके, फ्यूमिग फ्यूमिगेट कर करके तब वो वहाँ पे एनवायरनमेंट जो बिल्कुल क्लीन हो जाता।
जी। जी बिल्कुल, पायस एलिमेंट की तो आज हम बात करेंगे ही, और इसी के साथ हमारे पहले दर्शक मंडी से हमारे साथ जुड़ गए हैं। जी रखिए अपनी राय।
हेलो मैम नमस्कार।
जी
नमस्कार जी।
मैम ना मुझे ना गैस्ट्रिक की प्रॉब्लम हो रही है बहुत बहुत दिन से ना। तो मैम जैसे मैं सफ़र करता हूँ या चेयर में बैठता हूँ या तो मुझे ना एकदम गैस्ट्रिक हो जाती है और उल्टी करने का मन करता है।
आपको न- आपके ना अंदर पित्त बढ़ रहा है बॉडी में ना, एसिड ज़्यादा बढ़ रहा है, तो वो ऐसे लिए इसलिए भी बढ़ रहा है क्योंकि आप बैठे रहते हैं। तो उसके लिए देखो एक अविपत्तिकर चूर्ण आता है, वो आपको किसी भी कंपनी का मिल जाएगा वहाँ पे मंडी में, पतंजलि का भी मिल जाएगा अविपत्तिकर चूर्ण
जी।
या Shankhvati, that is the best solution for you. और पानी ज़्यादा पियो और कोसा पानी पियो, क्योंकि अंदर आम ज़्यादा बन रहा है, इंडाइजेशन हो रही है आपकी, अग्नि जो है वो मंद हो रही है, है ना, वो उतना खाना डाइजेस्ट नहीं कर पा रही है आपकी।
ठीक है मैम, ओके।
तो that is the main.
बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो पायस एलिमेंट के बारे में हम बात कर रहे थे और आपने बताया कि कहाँ से आपको प्रेरणा मिली कि ये पायस एलिमेंट को बनाया जाए ताकि हर एक व्यक्ति स्वस्थ रहे, क्योंकि आजकल देखा जा रहा है कि इम्यून पावर जो है वो काफ़ी लोगों की कम है।
हम्म। बहुत कम, बहुत कम है, बहुत कम है।
तो ये किस तरह से काम करता है ये एलिमेंट?
अ, ये एलिमेंट मैंने जैसे बताया है, ये जैसे फ्यूमिगेशन होती है, जैसे आप, आप भी देखेंगे अभी भी मॉस्किटोज वगैरह के लिए अ, जो म्यूनसिपल वाले वो एक धुआँ सा छोड़ते हैं, है ना, बट वो होता है कि सिंथेटिक, वो मेडिसिन से होता है।
हम्म। जी जी जी।
और जो मैंने बनाया है that is of the ना हर्ब्स, ये सारी इसमें मैंने हर्ब्स ली हैं और इनको बस हमने जलाना है।
जी।
इसको जब हम लोग जलाते हैं तो वो जो मेडिसिन्स का जो धुआँ होता है वो आपके पूरे एनवायरनमेंट को क्लीन कर देता है और पॉजिटिव कर देता है।
जी।
ज, जितने भी माइक्रोबैक्टीरिया है कितने या वायरस है या फंग, फंगल इन्फेक्शंस है, तो वो इसी के यूज से कि
तो सारे बैक्टीरिया और फंगल इन्फेक्शन को ये एलिमेंट नष्ट कर देता है।
नष्ट कर देता है। जब हम इसको जो
तो इसी के साथ सीधा मुद्दे पर आते हैं कि इसको इस्तेमाल किस तरह से करते हैं।
अ, इसको इस्तेमाल करने के लिए मैं, मैं जब इसको पैकिंग करके आपको देती हूँ तो इसमें मैंने छोटा सा हवन कुंड भी लगाया हुआ है साथ में।
जी।
तो यहाँ पे हम लोग फायर नहीं लेके आ सकते, तो इसलिए मैंने यहाँ पे हम आपको जला के नहीं दिखा सकते। तो बट ये है कि इसको हमने एक चम्मच लेना है बस, और उसको मैच स्टिक यूज़ करनी है, उसको जला देना है।
जी।
तो वो जब जलाते हैं तो उसको आ, इसमें बड़ी अच्छी सी खुशबू भी आती है। वो जितनी भी हमारी औषधियाँ मैंने इसमें सा, सारी ली हैं वो सारी आपकी प्लैनेट्स की और आपके सारे नक्षत्रों की ली है, सो that घर में हर इंसान की अलग अलग प्लैनेटरी पोजीशंस होती हैं, हर नक्षत्र डिफरेंट डिफरेंट होते हैं, ताकि वो अपनी कोई भी है तो हर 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 इंसान उससे बेनिफिट ले।
जी। जी। तो इसी के साथ एक और दर्शक हमारे साथ जुड़ गए हैं गोहाना से राजेंद्र सिंह जी, अपनी समस्या रखिए।
हेलो।
हाँ जी।
हाँ जी मैडम जी।
हाँ जी
हाँ।
सर बोलिए।
राजेंद्र सिंह रखिए अपनी समस्या।
और हाँ मैडम मेरे वो ये एलर्जी है चमड़ी में।
हाँ जी
चमड़ी में एलर्जी है।
सर, आपकी एज कितनी है?
सिक्सटी फाइव
कितने साल से एलर्जी है आपको?
तीन साल से है।
तीन साल से है।
हाँ।
डायबिटीज, शुगर तो नहीं ज्यादा?
ना, शुगर ठीक है।
है जी?
शुगर ठीक है।
ठीक है।
तीन साल से।
अच्छा, तीन साल से है। आ, आपको भूख ठीक लगती है?
हाँ। हाँ भूख ठीक लगा है।
भूख ठीक लग रही है?
हाँ जी।
आप ड्रिंक तो नहीं करते या किसी तरह का और और नशा?
ना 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 कुछ ना ना कोई नशा नहीं।
अच्छा, फिर आप फिर तो आप सिर्फ पानी ज़्यादा पीजिए
अच्छा।
और कोई भी लीवर टॉनिक ले लो आप, ब्लड क्लीन हो जाएगा आपका, आपकी ये प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी।
नहीं कल ये सारी
हाँ जी
और टॉनिक तो नहीं लेते हैं यार, ये सारी सारी ये पी लिए मैंने।
सर क्या कह रहे हैं
राजेंद्र जी, अपनी बात सही से रखिए, क्या कह रहे हैं आप?
भाई टॉनिक तो काफ़ी ले लिए मैंने, आराम नहीं मेरे।
सर? फिर तो आपकी पल्स देखनी पड़ेगी।
ठीक है।
ठीक है, तो आपको कभी भी कंफर्टेबल लगे तो आ, आप मेरे पास आ सकते हैं।
नहीं मैडम टॉनिक भी ले लिए मैंने, काफ़ी टॉनिक ले लिए यार, कोई आराम नहीं हो रहा है।
सर फिर तो आपको देखना पड़ेगा, या ऐसे करो आप मुझे मेल कर दो अपनी पिक्चर्स, ठीक है, तो मैं उसको आपकी पिक्चर देख के ही आपको बता दूंगी कि क्या प्रॉब्लम है।
ठीक है। ठीक है ठीक है मैडम, ठीक है।
ठीक है सर, हाँ जी, ओके।
ओके।
बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। और लगातार टीवी स्क्रीन पर हमारे नंबर फ्लैश हो रहे हैं और आप उन पर कॉल करके अपनी समस्या हमारी आयुर्वेदा एक्सपर्ट के सामने रख सकते हैं, वो आपको सही समाधान बताएंगी। तो हम बात कर रहे थे पायस एलिमेंट की और हम बात कर रहे थे कि इसे किस तरह से इस्तेमाल किया जाता है।
इसको इजी, बहुत इजी मैंने बनाया क्योंकि मुझे ये होता है, इसमें इसमें भी बहुत बड़ा वो है कि क्योंकि जब मैं यूज़ करती थी इसको घर पे तो वो मुझे पाथी जलानी है, है ना, आपको उपला जिसको बोलते हैं उसको जलाना है, पहले वो जलेगी फिर आप उस पर ये सामान डालते हो, तो बहुत टाइम लगता था।
जी। जी।
तो मेनली जो जितने भी लेडीज़ ने ये काम करना होता है, और आज की डेट में सारी ज़्यादा वर्किंग है ना लेडीज़, तो मैंने इस इस पे से मेहनत इस पे करी इस प्रोडक्ट को डेवलप करने में कि किसी भी लेडी को इसको जलाने के लिए मेहनत नहीं करनी पड़ेगी।
जी। जी।
इसको आपने सिर्फ एक ही चम्मच लेना है और इसको सिर्फ मैच स्टिक दिखानी है, तो ये खुद ब खुद जलेगा। इसको ऐसा मैंने बनाया कि आपको इसको जलाने के लिए कोई मेहनत नहीं करनी है, आपने बस आग दिखानी है और उसको हिलाते रहना है, क्योंकि जितना हिलेगा उतना वो सारी एशेस जो है इसकी बनेंगी, जो फ्यूम्स निकलेंगे वो हमारी बॉडी के लिए हेल्पफुल होते हैं।
जी।
और जो वो फ्यूम्स है ना, वो क्योंकि मेडिसिन से हैं तो वो हमारी हेल्थ के लिए भी अच्छे हैं।
जी। तो करनाल से एक और दर्शक पिंकी हमारे साथ जुड़ गई हैं। पिंकी, अपनी समस्या रखिए।
हाँ जी मैडम जी नमस्ते।
नमस्ते जी।
मैम मुझे ये क्वेश्चन पूछना था मेरा भाई है उसकी किडनी में पेन होता है मतलब और डॉक्टर ने शिकायत दी है कि उसे पथरी हो रखी है।
हम्म।
तो मुझे पूछना था इसके लिए डाइट या फिर ऐसा कुछ आयुर्वेदिक आप बता दे तो।
हाँ, पथरी कितने आपने साइज उनका अल्ट्रासाउंड या एक्सरे करवाया, कितना साइज है पथरी का?
मैम साइज़ तो बहुत ही
हाँ जी,
फोर एम एम का ma'am।
Four M M, four M M आराम से निकल जाएगा।
ओके मैम वो दो बार ऑपरेशन करवा चुके हैं पर उसमें कुछ फ़र्क नहीं पड़ा तो इसीलिए मैंने आपकी यही
नहीं नहीं, देखो ऑपरेशन आप जितनी बार में मर्जी करवाओगे, ये उनकी बॉडी की जो नेचर है वो कैल्सिफ उसकी पथरी बनाने की है, है ना। वो कुछ भी खाते होंगे तो वो एक्यूमुलेशन हो जाती है वहाँ पे, वो तो पथरी बन जाती है। आपने क्या करना है, उनको बोलो कि तो खाने में ना वो मूली ज़रूर लेते रहें,
ओके मैम ठीक है।
मूली का जूस। अभी तो जैसे ये चार एम एम में निकल जाएगी, बट उसको कंटिन्यू भी करना पड़ेगा, क्योंकि उनकी अगर दो बार सर्जरी भी हो चुकी है एंड फिर से फॉर्मेशन हो रही है, और अभी तो फिर बहुत लंबा भी चलना है, तो ऐसे बार बार सर्जरीज नहीं करवा सकेंगे, तो उनको थोड़ा सा डाइट में चेंज करनी पड़ेगी अपने, है ना।
हाँ जी।
एक तो रात को सोते टाइम एक गिलास पानी ज़रूर पी के सोएंगे,
ओके ठीक है मैम। ठीक है मैम।
और खाने में दो चीज़ें आपने इंट्रोड्यूस करनी है।
हाँ जी हाँ जी।
एक तो आपने उनको अभी तो जैसे हमने इंस्टेंटली निकालनी है फोर एम एम जो है, तो उसके लिए आपने उनको मूली का जूस आपने डेली पिलाना है।
हाँ जी। ओके ठीक है मैम।
दो चम्मच सफिशिएंट है, दो चम्मच मॉर्निंग, दो इवनिंग।
ठीक है मैम thank you ma'am.
और उसके बाद उसके एक और चीज़ है कुल्थी।
हाँ जी हाँ जी।
कुल्थी की दाल होती है, वो बहुत जल्दी इसको तोड़ती है पथरी को।
ठीक है मैम thank you ma'am.
उसका पानी और दाल बना के खाइए आप,
ठीक है मैम।
ठीक है, उससे ठीक हो जाएगी और दोबारा फॉर्मेशन भी नहीं होगी। रेगुलर लेते रहना इसको।
बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो आप भी अपनी समस्या रख सकते हैं और इसी तरह के समाधान ले सकते हैं। हम बात कर रहे थे पायस एलिमेंट की।
हम्म
मैम, जिस तरह से आपने बताया कि जो पायस एलिमेंट है इसको माचिस दिखा दिखा करके जलाया जाता है, तो क्या आपने पुराने समय में जो हवन होते थे, जो ऋषि मुनि करते थे, क्या उसी से इंस्पायर होकर ये चीज बनाई है?
हम्म बिल्कुल बिल्कुल, ये उसी से इंस्पायर्ड है, क्योंकि उस टाइम पे जैसे भी जो भी हमारी कोई भी प्रॉब्लम होती थी या मेडिसिन्स भी हम लोग देते थे, तो बहुत सारी मेडिसिन्स होती हैं जहाँ पे हम लोग फ्यूम्स इनहेल करवाते हैं।
जी।
आज की डेट में भी पंचकर्मा अगर किसी ने करवाते हैं लोग, तो पंचकर्मा में भी हम लोग जितनी भी हेडेक या साइनस से रिलेटेड जितनी भी प्रॉब्लम है, तो वहाँ पे हम नशा एक कर्म करते हैं, उसके बाद धुआँ सुंघाते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको ना उसकी इमेज दिखाती हूँ कि कैसे ये ये है।
जी।
जैसे अगर ये न, जैसे हेडेक वगैरह की प्रॉब्लम है या साइनस की प्रॉब्लम है, तो यहाँ पे हम एक उसका मेडिसिन्स मेडिसिन्स की एक जैसे सिगरेट होती है ना, ये वैसी एक बनाते हैं मेडिसिन्स की ही, और उसको हम लोग पेशेंट को कहते हैं, उसको जला देते हैं, उसके जो फ्यूम्स हैं वो हम लोग उसको इनहेल करने को बोलते हैं।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
ऐसे ही जैसे हेयर फॉल की प्रॉब्लम होती है, वहाँ पे भी हम लोग हेयर को फ्यूमिगेशन देते हैं।
हम्म, हम्म।
बहुत सारी जैसे वो मैथोलॉजिकल पिक्चर्स होती हैं, वहाँ पे भी लोगों ने बहुत बार देखा होगा, तो वो राजा रानियाँ जो होती हैं उनका जो बालों का ट्रीटमेंट होता है या बॉडी का भी वो डिसइनफेक्ट डिसइनफेक्शन जो होती है वो बहुत बार फ्यूमिगेशन से ही करते हैं।
हाँ। हाँ, वो धुएं से बालों का ट्रीटमेंट किया जाता था। जी। जी, जी। जी। जी।
ऐसे ही ये जो है ये भी नेज़ल इन्फेक्शन है तो उससे करते हैं, हेयर की प्रॉब्लम है वहाँ पे भी करते हैं।
जी।
तो पुराने ज़माने में तो बहुत सारी जो मेडिस ट्रीटमेंट्स जो हैं वो इसी से होते थे। जैसे ये हेयर की प्रॉब्लम होती है हमें तो तो भी हम लोग फ्यूमिगेशन करते हैं, जहाँ कोई भी ट्रीटमेंट नहीं काम करता है तो वहाँ पे हम लोग इन चीज़ों का सहारा लेते हैं। तो यहाँ पे जो मैंने दिया है that is in जैसे जैसे हम लोग कहते हैं कि थेरेपेटिक यूज़, कि हम लोग बीमार ही ना हो उसके लिए, तो वहाँ पे इतनी मात्रा में चार या पाँच ग्राम हम लोग इसको यूज़ करते हैं, तो वो that is sufficient for the whole day.
जी। जी। हम्म। जी।
आप एक बार घर में फ्यूमिगेशन कर लेते हैं, उसके बाद आप आपका पूरा दिन आप देखेंगे घर का वातावरण कितना चेंज होगा। It's very elaborated, इसमें बहुत सारी चीज़ें मैंने काउंट करी हैं, like it has the astrological value also and aroma therapy आ गई इसमें, क्योंकि फ्यूम्स जो हम इनहेल करते हैं तो वहाँ पे काम करते हैं। तो यहाँ पे या, ये जो आ जाता है, कई बार बहुत लोग ये कहते हैं कि कोई ये सिर्फ जैसे रिलीजन को ले लेते हैं ना, बट ये मेडिसिन्स का है, इसमें रिलीजन का कोई भी वो नहीं है कि यहाँ पे कि ये सिर्फ हवन का हवन का तरीका है तो वो हिंदू लोगों ने ही करना है या किसी और ने नहीं करना, तो it's Nothing like that.
जी। ji.
क्योंकि आप भी अभी भी देखेंगे हम लोग कहीं पे भी मंदिर या मस्जिद में भी जाते हैं तो वहाँ पे ये फ्यूमिगेशन होती है। वहाँ पे आप देखेंगे जटामांसी और अजवाइन वगैरह को लेके वो पूरे मंदिर में फ्यूमिगेशन होती है।
जी, जी। हम्म।
तो यहाँ पे मैं ना हर रिलीजन की इसलिए पिक्चर्स लेके आती आई हूँ ताकि लोगों को ये ना लगे कि ये हम नहीं कर सकते, या जैसे ये है हवन कर रहे हैं, है ना, तो यहाँ पे भी मेडिसिन की फ्यूमिगेशन है। ये जीसस क्राइस्ट का मैंने देखा है, वो वो वहाँ पे भी वो देखो मेडिसिन से फ्यूमिगेट करते हैं। ये मस्जिद में है, मस्जिद में तो मैंने बहुत बार देखा, वहां पे सतलुभान वगैरह बहुत यूज होता है ना।
जी। और इसी के साथ मध्य प्रदेश से हमारे एक और कॉलर हमारे साथ दीपेंद्र जुड़ गए हैं। दीपेंद्र, अपनी समस्या रखिए।
जी नमस्कार मैम।
नमस्ते।
जी मैम ये मेरा क्वेश्चन था स्किन को लेकर स्किन प्रॉब्लम को लेकर एक क्वेश्चन था।
ओके, क्या कुछ
हम्म, गर, जैसे ही गर्मियाँ बढ़ती है और मुहासों की समस्या बढ़ जाती है धीरे धीरे उनकी साइज़ बढ़ती जाती है पहले छोटे छोटे होते और बाद में और बड़े बड़े हो जाते जैसे गर्मी का सीज़न आता है।
जैसे गर्मी बढ़ती है
हाँ तो ये मुहासे जो पहले छोटे छोटे हुआ करते थे ना वो अभी और बढ़, बढ़ने लगी वो साइज़ उनकी बढ़ने लगी और थोड़ी दर्द भी पेन करने लगे हैं।
तो आपके जो जो फिंसियाँ सी हो रही हैं क्या?
हाँ हाँ।
अच्छा, आपकी एज कितनी है?
Twenty one.
Twenty?
One.
कोई और इन्फेक्शन वगैरह कभी आप बीमार हुए हो?
नहीं नहीं ऐसा तो नहीं है कुछ।
ओके, तो फिर आप ऐसे करिए, आप मेरी साइट पे जाके ना अपना एड्रेस छोड़िए, मैं आपके लिए एक मेडिसिन भेजती हूँ, आप उसको उसको लीजिए।
ठीक है।
ठीक है, वो आपके लिए बहुत हेल्प करेगी, क्योंकि अगर कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं है तो फिर वो जो मेरी मेडिसिन है वो किसी भी तरीके की आपकी बॉडी में इन्फेक्शन हो जिसका कोई रीज़न नहीं पता चलता तो उसको ट्रीट करने के लिए है।
हम्म। ओके।
ठीक है, बाकी आप गर्म पानी वगैरह तो ज़रूर पिया करो, बॉडी को क्लीन करना है हमें मेनली किसी भी तरीके से, तो उसमें आप क्लीन करने के लिए सबसे बेस्ट हमारे पास आ जाती है अजवाइन और सौंफ।
जी।
तो ये दोनों तो आप रात को एक चम्मच लेना शुरू कर ही दो ना।
ओके।
ठीक है।
जो इनका होने का कारण क्या होता है मतलब?
हाँ जी।
ज़्यादातर किस कारण से होती है अपन क्या करें सावधानी रखें कि ये ज़्यादातर मतलब ना हो?
आ, जो ना हो, आप देखो बारह ग्लास दिन में पानी पियो
जी।
और थोड़ा सा खाने पीने का अपना टाइम चेंज कर दो। मुझे लगता है आप, आपका खाने के टाइमिंग्स प्रॉपर नहीं होंगे शायद।
अच्छा।
ठीक है, ये करके देखो फिर मुझे आ, मेरी मेल आईडी नीचे दिखा रहे हैं हम लोग, आप मुझे मैसेज कर सकते हो, मैं आपकी हर क्वेरी का आंसर दूंगी।
ठीक है ठीक है।
बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो हम बात कर रहे थे पायस एलिमेंट की, फिर से अपने विषय पर लौट कर आते हैं। और ये जो पायस एलिमेंट है ये बेसिकली किस किस रोग के ऊपर काम करता है?
सी मतलब मैं बोलूँ कि किसी भी तरीके की आपकी प्रॉब्लम है, जैसे बच्चों को छोटी छोटी मतलब थोड़े थोड़े दिन बाद खांसी होती रहती है बहुत सारे, जैसे अभी आज हमारे पास तीन कॉलर्स आए हैं स्किन की प्रॉब्लम्स के लिए।
हम्म। जी।
ये आज की डेट में अभी मुझे लगता है मैं दो तीन दिन भी अगर ले लूँगी तो इसके रीजंस ख़त्म नहीं होंगे, है ना?
जी, अगर तो वही दर्शक हमारा कार्यक्रम देख रहे हैं तो उनके लिए एक ज़रूरी सूचना ये भी है कि अगर ये पायस एलिमेंट लिया जाए तो आपकी स्किन से संबंधित जितनी भी समस्याएं हैं वो दूर हो जाएंगी।
हाँ, क्योंकि कई बार अनएक्सप्लेन्ड रीजंस जो रहते हैं उसमें बहुत सारी चीज़ें हैं जो आ, मैं आ, समझाना चाहती हूँ लोगों को। उसमें कई बार तो ये होता है कि आप देखो कि आज की डेट में इतने सारे लोग वर्किंग है, तो बहुत बार होता है कि घर में वो धूप भी नहीं एक बार दिखती, पूरा हफ्ता वो बंद रहते हैं घर, है ना।
हम्म। जी।
और सफाई प्रॉपरली नहीं हो पाती, तो वहाँ पे क्या होता है ना, अब बैक्टीरिया और वायरस है, ये सारी चीज़ें ना वो वो जमनी शुरू हो जाती हैं।
बैक्टीरियाज
और जब बहुत ज़्यादा हर चीज़ एसिमिलेट हो जाती है, जब इकट्ठी हो जाती है ना, तो फिर वो हमें ही अटैक करना शुरू कर देती है।
हम्म। जी।
तो बहुत बार होता है कि घरों में जितनी भी मैंने स्किन एलर्जीज देखी हैं, वो स्किन की आपकी एक प्रतिक्रिया, मैं बोलूँगी कि वो स्किन की एक प्रतिक्रिया है आपकी नेगेटिविटी के, के लिए।
जी। हम्म।
कहीं पे भी आपकी बॉडी, क्योंकि ये सबसे ज़्यादा सेंसिटिव पार्ट है, तो कहीं पे भी ऐसी जगह पे आप जाते हैं जहाँ पे नेगेटिविटी होगी, तो आप देखोगे कि स्किन पे बहुत जल्दी इफेक्ट आता है हर इंसान के लिए।
जी। बिल्कुल। बिल्कुल।
तो स्नीजिंग शुरू हो जाती है कई बार, कई बार डैम्पनेस इतनी ज़्यादा घर में होती है, सिलन रहती है बहुत बार घरों में, है ना, तो वो सारी चीज़ें इतनी डोमिनेट कर जाती हैं एक स्टेज पे आके कि आपको जो भी प्रॉब्लम फिर होती है ना, वो क्रॉनिक फॉर्म ले लेती है।
हम्म। हम्म।
तो ये इसलिए मैंने चाहा क्योंकि अग्नि जो है, यहाँ पे अग्नि जलती है, अग्नि आएगी, अग्नि किसी भी तरीके का, वहाँ पे वेपर्स रहते हैं, वहाँ पे नमी है, वहाँ पे वाटर कंटेंट है, तो उसको सबको वो जलाएगी ही जलाएगी, है ना।
जी। जी।
तो वो क्लीन होगा आपकी, क्योंकि वाटर कंटेंट इसने लेना है, अग्नि जब जलती है और वाटर कंटेंट वो वहाँ पे नमी कम हो जाएगी, वहाँ पे ड्राइनेस होगी, वहाँ पे मेडिसिन्स का एक तरह से आपकी क्लीनिंग हो जाएगी।
जी। जी।
तो आपकी मतलब मैं ये कहती हूँ कि जो भी लोग इसको यूज़ करते हैं ना, मैं, मतलब मेरे पास जितने में,
जी। जी, यानी कि अगर ये पायस एलिमेंट जलाया जाए तो त-, तमाम तरीके के जितने भी बैक्टीरिया हैं और जितने भी फंगल इन्फेक्शन है वो दूर हो जाएंगे। तो आज के इस कार्यक्रम में हमें बेहद ही जानकारियां मिली, बहुत ही लाभकारी हमें जानकारियां मिली।
बिल्कुल,
तो इस पायस एलिमेंट को इस्तेमाल करके आप अपने घर में जितने भी रोग हैं उन्हें दूर कर सकते हैं। फिलहाल नमस्कार।
thank you.